उत्राखन के मुख्यमंत्री विजे बहुगुणा ने कहा कि उन्होंने 16 जून को मौसम विभाग की जेतावनी जारी होने के बाद ही चारधाम की यात्रा रुकुवा दी थी उत्राखन के मुख्यमंत्री के मताबिक उन्होंने सहलाब से पहले ही चारधाम की यात्रा रुकुवा दी थी लेकिन अब तक किसी भी श्रधालू यात्री ने इस तरह की कोई जानकारी नहीं दी है कि उन्हें चारधाम की यात्रा पर जाने के लिए प्रशासन निम्मना किया उत्राखंड के मुख्यमंत्री ने ये दावा तो किया है कि उन्होंने यात्रा रुपवा दी थी लेकिन इसके बावजूद केदारनाथ में सबी धर्मिशालाय क्यों खचाखच भरी हुई थी केदारनाथ मंदर के परिसर में क्यों शुद्धालों के मीर जमा थी क्या आफसरों ने अपने ही मुख्यमंत्री का आदेश नहीं माना अगर उत्राखंड की सरकार को पता था कि 16 जून को तबाही आने वाली है और चार धाम की आत्रा भी रुकवा दी गई थी तो फिर केदारनाथ घाटी को खाली क्यों नहीं करवाया गया क्या लोगों को किस्मत के भरों से छोड़ दिया गया उत्राखंड के मुख्यमंत्री विजे बहुगुणा ने कहा है कि वो उत्राखंड विदान सबा के स्पीकर गोविंद कुंजवाल का सम्मान करते हैं लेकिन अंदाज के आधार पर मौत का आकड़ा नहीं दिया जा सकता है बहुगुणा की मताबिक 10,000 लोगों की मौत की बाद जूटी है उत्राखंड के भयानक भारिश को आपदा में बदलने से रोका जा सकता था मौसम विभाग में उत्राखंड सकार को कई बार शेताबनी भेजी थी कि यात्रा का उस थगित कर दिया जाए क्योंकि भारी बारिश होने वाली है लेकिन सकारी अधिकारियों ने इस चेताबनी पर ध्यान नहीं दिया उत्राखंड के डिजास्टर मैनेजमेंट मिनिस्टर यश्पाल आर्या ने इस विकार किया है कि मौसम विभाग में दो दिन पहले ही सेलाब की चेताबनी दे दी थी दिजास्टर मैरेजमेंट मिनिस्टर यश्पाल आर्या भी मान रहे है कि मौसम विभाग में दो दिन पहले ही सेलाब की जेताबनी दे कर कहा था कि चारधाम यात्रा करने वाले साफधानी बढ़ते लेकिन जेताबनी के बाद उत्राखंट सरकार में जरूरी कदम क्यों नहीं उठाए 28 जून को उत्राखंट मौसम विभाग के दारेक्टर आनंद शर्मा ने अपने बयान में कहा था कि 15 जून को इस सहलाब की चेताबनी दे दी गई थी मौसम विभाग ने सरकार को भी इस बारे में जानकारी दे दी थी अंग्रेजी अकबार टाइमस ओफ इंडिया की खबर के मताबिक 14, 15 जून को राज्य के अलग-अलग अधिकारियों को मौसम विभाग ने कहा था चारधाम यात्रा को टाल दिया जाना चाहिए और लोगों को सुरक्षित स्थानों पर बेजा आना चाहिए क्योंकि बहुत बारिश हो सकती है मौसम विभाग ने राज्य के मुखे सचिव चारधाम यात्रा में पढ़ने वाले जिलों के डिये मापदा प्रबंदन केंडर आई टी बीपी और चारधाम यात्रा के लिए जिमेदार O.S.D. समेट कई बड़े अधिकारियों को चुछितावनी की लिखे जानकारी दी थी मौसम विभाग की स्चितावनी को दिली में बैठे उनके अपने अधिकारियों नहीं कंभीता से नहीं लिया मौसम विभाग को केंद सरकार को भी अलर्ट करना चाहिए था हाला कि मौसम विभाग ने आपदा प्रदंदन केंद को चेतावनी की जानकारी जरूर दी थी मौसम विभाग ने 15 जून यानि भयानक बारिश से पूरा एक दिन पहले ही अपने अगले 72 घंटे में भारी बारिश की चेतावनी और ITBP और रूद प्रया के डियम को दे दी गई थी ये जानकारी इस चेतावनी में साफ कहा गया था कि यात्यों को सुरक्षित जगों पर जाने को कहा जाए मौसम विभाग के अधिकारियों ने जब ये देखा कि उनकी चेतावनी को अधिकारी गंभीता से नहीं ले रहे है तो 16 जून की सुभा दोबारा एक एडवाईजरी जारी की गई जिसमें कहा गया था कि यात्यों सुरक्षित सानों पर जाए अगले 36 घंटे में भारी बारिश हो सकती है उत्राखर्ण मौसम विभाग के निदेश्यक आनंद कुमार शर्मा ने बताया कि जब चेतावनी में बहुत बारिश लिखा गया तो मतलब ये रूटीन एडवाईजरी नहीं है ऐसा बहुत कम मौकों पर किया जाता था उत्रकाशी में अब बागी रती नदी ने भयंकर रूप धारण कर रखा है मंदाकनी में आएस अलाब के 15 दिन बीच जाने के बाद अब बागी रती लोगों को डरा रही है बागी रती के किनारे पर बसे 40,000 नागरेक विस्थापन जेलने को मजबूर है उत्रकाशी में अगले 22 गंटे काफी मैत्पूर है क्योंकि इस वरान मौनसून की भारिश भागी रती का जलसर और बढ़ा सकती है जिसे उत्रकाशी में लोगों की मुसीबते बढ़ सकती है किदारनाथ में जैसा रूप मंदाकनी ने धरा कुछ वैसा ही रूप अब उत्रकाशी में भागी रती का दिखाई दे रहा है भागी रती नदी के किनारे बसे उत्रकाशी में तेजी से लोग नदियों के किनारों को छोड़ रहे हैं अगर मौनसून की तेज बारिश शुरू हो गई तो रेस्क्यू का वक्त भी नहीं मिल पाएगा टीरी बान से पहले 5 किलो मीटर तक भागी रती ने बयंकर रूप धारन का रखाया प्रिशासन के सामने मौनसून की बारिश से पहले ही निशले इलाकों को जल से जल खाली करवाने की चुनौती है क्योंकि भागी रती का जल सर तेजी से बढ़ रहा है 16 जून को सुबा पांच बजे केदार घाटी में रेस्क्यू करने के लिए गए उत्राखंट पुलिस के सब इंस्पेक्टर है हेमेंद्र सिंग रावत ने सेलाब क्यों खापना कहानी बयां की है हेमेंद्र सिंग रावत ने बताया है कि जब वो पांच पॉंसेबल के साथ मौके पर पहुंचे तब केदार घाटी का नजारा बेहदी दराबना था कई खचर मालिक मंदाक्नी नदी में आई बार में फसे मदद की गुहार लगा रहे थे जैसे दैसे बड़ी मश्यक्त के बाद हम लोगों ने 35 खचर मालिकों को रेस्क्यू किया हेमेंद्र सिंग रावत ने बताया कि देखते देखते मंदाक्नी नदी उफान पर आ गई नदी जलस्तर तेजी से बढ़ रहा था तभी वौकी टॉकी पर मेसेज आया कि गौरी कुंड के पास कई गाड़ियां बाड में बह गई गौरी कुंड पुलिस चेक पोस्ट पर तैनात एसाई हेमेंद्र सिंग को सूचना मिली थी कि केदार घाटी में कई खचर मालिक बाड में फसे हुए है उसके बाद एसाई हेमेंद्र रेस्क्यू करने के लिए केदार घाटी की तरफ गई थे खचर और खचर मालिकों को तो उत्राकंड के जवानों ने काफी मशक्कत के बाद बचा लिया लेकिन जवानों के साथ दूसरी चुनाती थी गोरी कुंड में फसे शुरधालों को बचाने की हेमेंद्स सिंग रावत ने ये पूरी ख़ौफना कहानी बया की है इंस्पेक्टर हेमेंद्र के सामने कुद्रत ऐसा कहर बरपा रही थी की जिसके सामने उत्राखंड के तमाम जवान भी मानोलाचार हो चुके थे सोलह तारीक की दुपहर को इंस्पेक्टर हेमेंद्र को सूर्च अमिली की के दारनात और बद्रियात को जोड़ने वाले तमाम पुल तहस नहस हो चुके है News 24 सहलाब में बिच्ड़े हुए परिवारों को मिलवाने की मुहीं में जुटा हुआ है इसी मुहीं के तहद हमारे छे रिपोर्टर और कैमरमेन सहलाब रभावित उन सभी जगों पर तैनात है जहां आपकी अपने हो सकते है जोशी मट से हमारे समवादाता कुमार कुंदन और कैमरमेन परकाश बिच्ट ने रेस्क्यू कर लाए गए लोगों की तस्वीरे कैमरे में कैयरत की आप भी इन तस्वीरों में ध्यान से देख सकते हैं कि इन तस्वीरों में आपका कोई रिश्दार तो नहीं है सेलाव के पंदा दिन बीच जाने के बाद भी रिशिकेश में लोग अपनों की तलाश में बटक रहे हैं लोग अपनों को लगाता तलाश रहे हैं अपने रिशदारों के फोटो लेकर उन्हें ढूनने की कोश्चिश कर रहे हैं गौरी कुंड हाथसे में शहीद हुए आईटी बीपी के इंस्पेक्टर बीम सिंग का पूरे राज के सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया गया कठुआ में उनके पुछ्टैनी गाओं में हजारों लोगों ने शहीद पोश्रत धांच लीटी आर्केलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया की एक टीम के दानात मंदर में जाकर नुकसान का जाइजा लेगी दिल्ली और देरादून से पुरातत विवभा की एक टीम पूरे के दानात मंदर का सर्वे करने के बाद अपने रिपोर्ट देगी सलाब के बाद मारे गए लोगों को श्रदानजली देने के लिए गंगा नदी में दीबदान कारिकरम का आज़िन किया गया बीजेपी उपाध्याक्षर उमा भारती समेथ हजारों लोगों ने इस कारिकरम में श्रदानजली अर्पित की बीजेपी उपाद्य अक्षुमा भारती ने उत्राखंड सरकार को भारी जनह हानी का जमिदार ठराते हुए गा कि जब तीन दिनों से गांधी सरोवर भर रहा था तो पहले ही के दारनात मंदिर को खाली क्यों नहीं करवाए गया उत्राखंड में सेलाब में मारे गए लोगों की आत्मिक शांती के लिए पूरे देश में हवन पूजा चल रही है रिशिकेश में बीजे फिसांसद सिद्धू की पतनी नवजोत सिंग सिद्धू और स्वामी शिदानन सरस्वती की मौजूदगी में हवन पूजा का कारिकरम संपन हुआ सेलाब से रिशिकेश के मशूर परमार्थ निकेतन भी पूरी तरह तैसने सो चुका है परमार्थ निकेतन ही वो जगा है जहां कभी शिव मूर्टी हुआ करती थी ये मूर्टी पहले ही गंगा में समा चुकी है परमार्थ निकेतन में सेलाब के बावजूद भारी संग्या में भक्त जमा हो रहे हैं हर रोज यहां पूजा अर्चना जारी है परमार्थ निकेतन शिव भक्तों के लिए काफी एहमियत रखता है दिली एरपोर्ट मेट्रो लाइन का संचालन एक जुलाई से डियमर्सी करेगी रिलाइन्स इन्फरा ने इसके संचालन के साथ हाथ कीच लिये हैं डियमर्सी के मताबिक रिलाइन्स इन्फरा घाटे का हवाला देते हुए संचालन करने से मना कर चुट